दोस्तों क्या आप जानते हैं कि एक अमावस्या लगबग 29.5 दिनों में होती है क्योंकि चंद्रमा दर्ती की परिक्रमा करने में लगबग इतना ही समय लगाता है साल 2024 का पहला जो सूरी ग्रहन है आजी की दिन यानी 8 अपरेल को होने वाला है और यह बेहत ही दुरलब गटना मानी जा रहा ही है क्योंकि यह एक पूर्ण सूरी ग्रहन है अगर इसके समयकार की बात करें तो यह 5 गंटे 10 मिने तक रहेगा यह कुछ अन्य देशों में दिखाई देगा जबकि इडिया में यह दिखाई नहीं देगा यह कुछ अन्य देशों जैसे की कैनेडा है उत्तर अमेरिका जैसे अटलांटिक और आर्केटिक जैसे देशों में दिखाई देगा अगर हम बात करें सूरी गरान की, तो जो सूरी गरान की जो घंड़ना है वो तब होती है जब चंद्रमा अपने पत्पर चलते हुए प्रत्वी और सूरी की बीच में आ जाता है जिसमें सूरी के पूरा भाग है या कुछ भाग है और धक लेता है जिसकी वज़े से सूरे ग्रहन होता है अगर हम बात करें जिस तरह से प्रत्वी सूरे के चकर लगाती है और प्रत्वी के चकर लगाता है उसी प्रकार से जब प्रत्वी और सूरे के बीच में आजाता है और उसे जो सूरी की जो जिसने भी भाग है उसको धक लेता है उसको हम सूरी ग्राण की गटना बोलते हैं वेसे तो सूरी ग्राण चार प्रकार के होते हैं जिसमें पूर्ण सूरी ग्राण, अंसिक सूरी ग्राण, हाइब्रेंट सूरी ग्राण और वार्शिक सूरी ग्राण इसमें शामिल है